नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MP exam news में। इस वीडियो में हम 25 November 2021 के करंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप हमारा ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इसमें भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए जानते हैं हमारे कल के प्रश्न का उत्तर। हमारा प्रश्न था कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस राज्य में स्थित है? हमारे ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, उत्तराखंड में, गुजरात में या महाराष्ट्र में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, गुजरात राज्य में। गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम स्थित है। इसका नाम नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम है और पहले इसका नाम मोटेरा स्टेडियम था। चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। हमारा पहला प्रश्न है, किस राज्य ने तीन राजधानियां बनाने के लिए लाया गया विधेयक वापस लेने का निर्णय लिया है? हमारे ऑप्शन है आंध्र प्रदेश ने, तेलंगाना ने, तमिलनाडु ने या कर्नाटक ने। इसका सही उत्तर होगा option number A, Andhra Pradesh ने। आंध्र प्रदेश सरकार ने तीन राजधानियां बनाने के लिए लाया गया विधेयक वापस लेने का निर्णय लिया है। इस विधेयक का उद्देश्य विशाखापट्टनम, कर्नूल और अमरावती को आंध्र प्रदेश की राजधानियां बनाने के लिए लाया गया था। हमारा अगला प्रश्न है, गंगा और किस नदी के बीच जल्द ही सी प्लेन उड़ान भर सकेगा? हमारे ऑप्शन है बेतवा नदी, जमुना नदी, नर्मदा नदी या चंबल नदी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, बेतवा नदी। गंगा प्रयागराज से बेतवा ललितपुर के बीच सी प्लेन उड़ान भरता दिखेगा। इसके लिए सिंचाई विभाग ने उड्डयन मंत्रालय को अपनी फिजिकल रिपोर्ट भेजकर माता टीला बांध की लंबाई को रनवे के लिए पर्याप्त बताते हुए सी प्लेन की उड़ान के लिए उपयोगी बताया है। हमारा अगला प्रश्न है, पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम किसके नाम पर किया जाएगा? हमारा ऑप्शन है टंट्या भील, बिरसा मुंडा, बकुल सिंह या राजा शंकर शाह। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, टंट्या भील। मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया है कि पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर टंट्या भील रेलवे स्टेशन किया जाएगा। इसके लिए एक प्रस्ताव भी लाया जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस बैंक का यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक में विलय किया जाएगा? हमारे ऑप्शन है DBS bank, RBL bank, PMC bank या पेटीएम बैंक। इसका सही उत्तर होगा option number C, PMC bank. PMC bank का यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक में विलय होगा। इसके लिए आरबीआई ने ड्राफ्ट स्कीम जारी की है और आरबीआई के गवर्नर कौन है? यह है श्री शक्तिकांत दास। हमारा पांचवा प्रश्न है, पांचवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया है? तो इसका उत्तर होगा कोलकाता में।
तेईस एवं चौबीस को 24 नवंबर को कोलकाता में पांचवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है और कोलकाता ये पश्चिम बंगाल की राजधानी है। हमारा छठा प्रश्न है, चौंतीसवीं अखिल भारतीय डाक कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? हमारे ऑप्शन है भोपाल में, नई दिल्ली में, जयपुर में या गोवा में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली में। चौंतीसवीं अखिल भारतीय डाक कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन नई दिल्ली में किया जा रहा है और इसकी शुरुआत 22 नवंबर 2021 से की गई है। हमारा सातवां प्रश्न है, किस राज्य ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 जीती है? हमारे ऑप्शन है तमिलनाडु ने, महाराष्ट्र ने, कोलकाता ने या हरियाणा ने। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, तमिलनाडु राज्य ने। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 तमिलनाडु राज्य ने जीती है और इसका आयोजन दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में किया गया था। हमारा आठवां प्रश्न है, किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार मिला है? हमारे ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, गुजरात, गोवा या केरल। इसका सही उत्तर होगा option number A, Andhra Pradesh राज्य को। मत्स्य विभाग द्वारा आंध्र प्रदेश को देश में सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार दिया गया है और यह पुरस्कार विश्व मत्स्य दिवस के अवसर पर दिया गया था। और विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 नवंबर को। हमारा नवा प्रश्न है, किस देश ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी बनाने की योजना बनाई है? हमारे ऑप्शन है रूस ने, अर्जेंटीना ने, सऊदी अरब ने या साल्वाडोर ने। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, साल्वाडोर ने। साल्वाडोर दुनिया की पहली बिटकॉइन सिटी बना रहा है और साल्वाडोर की राजधानी सैन साल्वाडोर है। हमारा दसवां प्रश्न है, एशिया के सबसे बड़े जेवर एयरपोर्ट का भूमि पूजन किसके द्वारा किया जाएगा? हमारे ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री या रक्षा मंत्री। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 25 नवंबर को जेवर एयरपोर्ट का भूमि पूजन किया जाएगा। जेवर एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश राज्य में बनाया जा रहा है। ये हमारा आज का प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी जनजाति नीलगिरी पहाड़ियों से संबंधित है? हमारे ऑप्शन है असुर, बगदा, सहरिया या भील। इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें। और ये था आज का करंट अफेयर। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।